So, Hey Guys and Welcome to One Minute Snooker Series So, इस वीडियो में अपने बात करेंगे How to Pod Along the Cushion Cushion से चिप को ये बॉल को कैसे पॉट करें और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे YouTube चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब करें So, Let's Get Started So, Cushion से लगे हो ये बॉल को दो तरीके से बॉट किया जा सकता है तो पहला तरीका है देखे यहाँ पर Q-ball और Object Ball की बीच में जो distance है वो कम है तो यहाँ पर आप Object Ball और Cushion को एक ही टाइम पर हिट कर सकते हैं लेकिन इस condition में क्या हो रहा है यहाँ पर आप Object Ball और Cushion को साथ में हिट नहीं कर सकते इसलिए अपन Left Hand Side यूज़ करेंगे जिस तरफ पॉट है उस तरफ का Spin यूज़ करेंगे जिससे की बॉल पहले Cushion पर लगेगी और उसके बाद reflect होकर Object Ball को लगेगी और Spin के कारण वो बॉल जाकर पॉर्ट होगी और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें